हेलो एवरीवन, दृष्टि के टीचिंग एग्जाम यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत है। मैं हूं गीतांजलि। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हम यहाँ नेट जेआरएफ के भूगोल विषय के अंतर्गत या भूगोल विषय के पाठ्यक्रम के अंतर्गत जो खास टॉपिक हैं जो आपकी परीक्षा की तैयारी से महत्वपूर्ण हो सकते हैं या आपकी परीक्षा के विषय में जो टॉपिक इंपॉर्टेंट हो सकते हैं जिनके बारे में आपको जानना जरूरी है यदि आप नेट जेआरएफ की तैयारी कर रहे हैं, तो हम उन्हीं टॉपिक्स को यहाँ चर्चा में लाते हैं, उन्हीं टॉपिक के बारे में यहाँ डिटेल से हम डिस्कस करते हैं, यानी उन खास टॉपिक पर यहाँ पर चर्चा की जाती है Geography कंसेप्ट टॉक के अंतर्गत, जो आपके लिए या आपकी तैयारी में महत्वपूर्ण साबित हो सकते हैं। ऐसे ही एक खास विषय पर आज हम चर्चा करेंगे जिसका नाम है Rocks. Rocks यानी चट्टानें। हम जानेंगे कि आखिर Rocks या चट्टानें होती क्या हैं। इसके बाद यह समझेंगे कि इन चट्टानों के निर्माण में किन खास तत्वों का महत्वपूर्ण योगदान है। इसके अलावा ये चट्टानें कितने प्रकार की होती हैं, इनके फॉर्मेशन कैसे होते हैं, यानी इन चट्टानों का निर्माण कैसे होता है, किस प्रक्रिया के माध्यम, माध्यम से इन चट्टानों का निर्माण होता है और क्यों इनका नामकरण इस तरीके से किया गया है। सबसे पहले बात करते हैं हम Rocks के बारे में कि आखिर Rocks हैं क्या, यानी चट्टानें हैं क्या। तो हम सभी जानते हैं कि हमारे आसपास जब हम एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाते हैं तो आपने देखा होगा कि आसपास जो पत्थर हैं, जो चट्टानें हैं, वे आपको अलग-अलग तरीके से मिलती हैं। यदि आपने लंबी दूरी तय की हो तो आपने देखा होगा कि कई बार चट्टानें आपको एक परत के रूप में मिलेंगी, एक रवे के रूप में या एक पत्थर के रूप में मिलेंगी। कुछ चट्टानों में रवे पाए जाते हैं और कुछ चट्टानें आपको परत दर परत मिलती हैं। तो ये सभी फॉर्मेशन एक प्रक्रिया के माध्यम से होता है, यानी इनका निर्माण एक प्रक्रिया के माध्यम से होता है। उन्हीं प्रक्रियाओं के बारे में भी हम समझेंगे और प्रक्रियाओं के साथ-साथ इन चट्टानों का नामकरण कैसे किया गया है यह भी जानेंगे। Rocks की यदि बात करें तो हम सभी जानते हैं कि हमारे आसपास जो खनिज तत्व पाए जाते हैं वे सभी प्राकृतिक, कार्बनिक और अकार्बनिक पदार्थों से मिलकर बने होते हैं। इनका एक अपना निश्चित रासायनिक गुणधर्म होता है, निश्चित भौतिक गुण गुणधर्म होता है, इनकी अपनी निश्चित रासायनिक संरचना होती है। तो ये खनिज कहलाते हैं और इन्हीं खनिजों के मिलने से चट्टानों का फॉर्मेशन होता है, यानी इन्हीं खनिजों के मिलने से चट्टानों का निर्माण होता है। कभी-कभी कुछ चट्टानें एक ही खनिज से निर्माण से मिलकर बनती है, लेकिन कभी-कभी या अमूमन ऐसा देखा गया है कि इसमें दो या दो से अधिक खनिजों के मिलने से चट्टानों का निर्माण होता है।
चट्टानों के बारे में खास डेफिनेशन की बात करें या सामान्य शब्दों में आप इसकी परिभाषा की बात करें कि आखिर चट्टान है क्या या Rocks होते क्या हैं, तो इनके बारे में ध्यान रखिएगा कि ये एक ऐसी संरचना है, यानी हमारी पृथ्वी में यदि हम Rocks को डेफिनेशन के माध्यम से जानना चाहें तो धातु के अलावा, ध्यान रखिएगा किसके अलावा, धातु के अलावा, धातु के अलावा यदि आपको कोई अन्य पदार्थ, चाहे वह ठोस हो या मुलायम हो, आपकी पृथ्वी में दिखाई दे तो उसे हम चट्टान कहते हैं, यानी उसे ही चट्टान कहा जाता है। तो सामान्य शब्दों में ध्यान रखें, धातुओं के अलावा पृथ्वी में पाया जाने वाला कोई भी कठोर या मुलायम पदार्थ क्या कहलाता है? यह चट्टान कहलाता है। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा कहां पर पाए जाने वाला, पृथ्वी पर पाए जाने वाले किसी भी कठोर या मुलायम पदार्थों को या सभी प्रकार के मुलायम या कठोर पदार्थों को क्या कहा जाता है? चट्टान कहा जाता है या Rocks कहा जाता है या रॉक कहा जाता है, कीजिएगा। ठीक है, तो इसकी डेफिनेशन हो गई। देखिए, जब हम पृथ्वी के विभिन्न पदार्थों की बात करते हैं या पृथ्वी के ऊपरी या स्थलमंडल की बात करते हैं तो ध्यान रखिएगा पृथ्वी का जो स्थलमंडल है वह विभिन्न प्रकार के तत्वों से मिलकर बना है। यानी पृथ्वी की जो ऊपरी सतह है जिसकी हम बात कर रहे हैं अभी, पृथ्वी की जो ऊपरी सतह है वह कई प्रकार के पदार्थों से मिलकर बनी हुई है, जिसमें से मुख्यतः आठ पदार्थ हैं जो काफी फेमस है, या आठ तत्व हैं जिनके लिए कहा जाता है कि ये पृथ्वी के जो ऊपरी परत है इनके निर्माण में या इनके फॉर्मेशन में महत्वपूर्ण है। यानी आप कह सकते हैं कि पृथ्वी का या पृथ्वी की ऊपरी सतह का लगभग अट्ठानबे प्रतिशत भाग इन्हीं आठ तत्वों से मिलकर बना है। अब यहां पर सवाल पैदा होता है या सवाल उठता है कि ये आठ तत्व कौन-कौन से हैं, <clears throat> क्योंकि इन्हीं आठ तत्वों से पृथ्वी का लगभग अट्ठानवे प्रतिशत भाग बना हुआ है या इनका इसका निर्माण होता है। तो इन आठ तत्वों के बारे में भी जानना जरूरी है कि आठ तत्व क्या हैं। तो इन आठ तत्वों में शामिल है oxygen, aluminium, sodium, calcium, लोहा, यानी जिसे हम क्या कहते हैं, जिसे हम आयरन कहते हैं, ठीक है, तो हम इसे क्या कहते हैं, आयरन। इसके अलावा पोटेशियम। ध्यान रखिए कि पृथ्वी के ऊपरी परत के निर्माण में इन्हीं तत्वों का अधिकता से <clears throat> जो इनका इनकी जो मात्रा है वह सर्वाधिक मात्रा में पाई जाती है। यानी मुख्यतः क्या कहा जाता है कि इन्हीं आठ तत्वों से मिलकर पृथ्वी की ऊपरी परत बनी हुई है। तो हमने देखा कौन कौन से तत्व हैं इसमें, पोटेशियम, इसके बाद मैग्नीशियम, इसके अलावा ऑक्सीजन, एल्यूमिनियम, सोडियम, कैल्शियम, लोहा, पोटेशियम, मैग्नीशियम, सिलिकॉन। आठ तत्वों से मिलकर क्या बनी है पृथ्वी की परत, और इन्हीं खास तत्व, इन्हें ही सबसे खास तत्वों के रूप में जाना जाता है। ये आठ तत्व मिलकर क्या बनाते हैं, अट्ठानवे प्रतिशत का एरिया कवर करते हैं, किसका, पृथ्वी की परत का। तो आप समझिए हम जिन Rocks के बारे में चर्चा करने वाले हैं, हम जिन चट्टानों के बारे में चर्चा करने वाले हैं, उनमें कहीं ना कहीं ये तत्व भी आपको देखने को मिलेंगे। क्योंकि ये तत्व महत्वपूर्ण है इसलिए इनके बारे में इनके, इनका नाम जान, जानना जरूरी था, ठीक है। और हम सभी जानते हैं कि हमारे आसपास यदि आप देखें तो लगभग कई आपको सोर्सेज मिलेंगे जिसमें लिखा होगा कि लगभग 2000 प्रकार के खनिज पाए जाते हैं, जिनमें से 24 या 26 प्रकार के खनिज हैं जो फॉर्मेशन में, चट्टानों के फॉर्मेशन में महत्वपूर्ण होते हैं और इनकी खास तौर से मात्रा इनमें मिलती है। सबसे महत्वपूर्ण बात जो चर्चा के योग्य है वह है चट्टानों के प्रकार। यानी अब हम जानेंगे कि आखिर चट्टान कितने प्रकारों की होती हैं या चट्टानों के कितने प्रकार हैं, ठीक है। तो ध्यान रखिए, महत्वपूर्ण रूप से या मुख्य रूप से चट्टानें तीन प्रकार की पाई जाती हैं। कौन कौन सी? सबसे पहले आग्नेय चट्टान, फिर अवसादी चट्टान या अवसादी चट्टानें, और सबसे लास्ट ध्यान रखिएगा रूपांतरित चट्टानें या कायांतरित चट्टानें, जो अपने रूप में परिवर्तन कर ले, जो अपनी काया में परिवर्तित कर ले, परिवर्तन कर ले, उन्हें रूपांतरित या कायांतरित चट्टानों के रूप में जाना जाता है, जिन्हें मेटामॉर्फिक रॉक के रूप में भी जाना जाता है। यानी इसका इंग्लिश लिख लीजिए, Metamorphic Rocks. ठीक, आग्नेय चट्टान को Igneous Rocks कहा जाता है, वहीं अवसादी चट्टानों को Sedimentary Rocks कहा जाता है। ठीक, अब इनके नाम के अंदर ही छुपा हुआ है कि आखिर इन चट्टानों का निर्माण कैसे होता है। ध्यान रखिए, इनके निर्माण की अपनी एक प्रोसेस है, एक प्रक्रिया है। तो आइए देख लेते हैं सबसे पहले आग्नेय चट्टान को कि आग्नेय चट्टान का निर्माण कैसे होता है। आग्नेय चट्टान या Igneous Rocks. आग्नेय चट्टान के बारे में ध्यान रखिएगा, आग्नेय चट्टान को प्राथमिक चट्टानों के रूप में भी जाना जाता है या जनक चट्टानों के रूप में भी इन्हें जाना जाता है। क्यों जनक चट्टान कहा जाता है? जनक चट्टान या प्राथमिक चट्टान, क्योंकि सबसे पहले या सबसे शुरुआत में इन्हीं चट्टानों का निर्माण हुआ था। कैसे हुआ था और किस प्रक्रिया के माध्यम से आग्नेय चट्टान का निर्माण होता है, ध्यान रखिए। आग्नेय का मतलब है अग्नि, और अग्नि यानी गर्म पदार्थ को यहां पर लिया गया है। यानी ज्वालामुखी की क्रिया के पश्चात जो पृथ्वी का ऊपरी परत है या पृथ्वी के जो ये ऊपरी हिस्सा है, तो ध्यान रखिए ज्वालामुखी की क्रिया में जो अंदर गर्म मैग्मा है वह पिघलकर ऊपर पृथ्वी की चट पृथ्वी की सतह पर आता है। ध्यान रखिए, ये इस प्रकार से पिघलकर पृथ्वी की सतह पर आता है। किस प्रक्रिया के माध्यम से? ध्यान रखिए, ज्वालामुखी की प्रक्रिया के माध्यम से। और यह मैग्मा जो ऊपर पृथ्वी की सतह से ऊपर की ओर आ गया या पृथ्वी की सतह में आ जाता है तो इसे लावा कहा जाता है। ठीक है, तो ध्यान रखिए, ज्वालामुखी प्रक्रिया के माध्यम से पृथ्वी के आंतरिक भाग से पिघला हुआ जो मैग्मा है या जो यहां द्रव अवस्था में पाया जाने वाला मैग्मा है यह ऊपर की ओर उठता है और ऊपर की ओर आते आते ध्यान रखिए कुछ यहाँ भी चला जाता है आंतरिक चट्टानों में, और ये पृथ्वी की परत में, ऊपरी परत में आकर लावा के रूप में यहाँ ठंडा हो जाता है। ध्यान रखें, और ठंडे होने के पश्चात जिस प्रकार के Rocks का निर्माण होता है या जिस प्रकार की चट्टानों का निर्माण होता है उसे ही इग्नियस रॉक कहा जाता है या उन्हें ही आग्नेय चट्टान कहा जाता है। और आग्नेय चट्टान की यदि हम खास विशेषताओं की बात करें तो ध्यान रखिएगा, आग्नेय चट्टान की खास विशेषता यह है कि इसमें क्या होता है, ये रवेदार चट्टानें होती हैं। क्यों? क्योंकि इनमें रवे पाए जाते हैं, यानी ये रवेदार चट्टान होती है। इसके अलावा ध्यान रखिए कि चूंकि ये जो मैग्मा है बहुत गर्म होता है और यह लावा भी गर्म होता है, बाद में ठंडा होने के बाद लंबी प्रक्रिया के बाद यह आग्नेय चट्टान बनता है। तो यहाँ पर जितने भी जीवाश्म हैं, जो जीवाश्म पदार्थ थे या जो भी जीव जंतु के अवशेष थे, वो क्या होते हैं, पूरी तरीके से जल जाते हैं, यानी इनके भीतर या आग्नेय चट्टान में जीवाश्म नहीं पाए जाते, जीवाश्म नहीं पाए जाते, इनकी उपस्थिति नहीं होती। <clears throat> ठीक है, तो जब इनमें जीवाश्म नहीं पाए जाते यानी यहां पर कोयला, पेट्रोलियम पदार्थ, इनकी अनुपस्थिति होती है, ये अनुपस्थित होते हैं, यानी इस प्रकार की कोई भी चीज यहां देखने को नहीं मिलती। ठीक है, तो हमने चर्चा की क्या आग्नेय चट्टान के बारे में। ध्यान रखिएगा, इन्हें जनक चट्टानें कहा जाता है, इन्हें प्राथमिक चट्टानों के तौर पर भी जाना जाता है। क्यों? आग्नेय चट्टानों के यदि निर्माण की बात करें तो आग्नेय चट्टानों का निर्माण ज्वालामुखी से निकले जो लावा है उसके ठंडा होने के बाद इनके निर्माण हुआ है, यानी ज्वालामुखी प्रक्रिया से निकले मैग्मा या लावा से आग्नेय चट्टान का निर्माण होता है। कब? ठंडा होने के बाद। ठीक है, अब ध्यान रखिएगा, यह जो लावा लावा है यह अंदर तप्त और तरल अवस्था में पाया जाता है, फिर बाहर जब आता है तो एक लंबी प्रोसेस के बाद क्या हो जाता है, ठंडा हो जाता है और फिर आग्नेय चट्टानों का निर्माण होता है। इनके बारे में खास बात हमने देख ली क्या, सबसे पहले तो यह परत रहित होता है, यानी इसमें परत नहीं होती, तो परत रहित। ठीक है, और ध्यान रखिएगा जीवाश्म इनमें अनुपस्थित होते हैं, ये रवेदार चट्टानें होती हैं, कोयला और पेट्रोलियम किसी भी प्रकार के पदार्थ की यहाँ उपस्थिति नहीं होती है। क्यों? क्योंकि यहाँ के जो जीवाश्म है, जो अवशेष हैं, वो गर्म होने की वजह से, लावा के गर्म होने की वजह से क्या होता है, जल जाते हैं। ठीक है, इन चट्टानों पर रासायनिक अपक्षय क्या होता है, ध्यान रखिएगा, इन चट्टानों पर रासायनिक अपक्षय बहुत कम प्रभाव डालता है।
ठीक है, तो ये हमने जाना किसके बारे में, आग्नेय चट्टानों के बारे में, इनकी खास विशेषताओं के बारे में। ध्यान रखिएगा, जब हम आग्नेय चट्टानों के बारे में पढ़ते हैं तो उनकी खास विशेषता के बारे में हमेशा ध्यान रखें कि इन चट्टानों में चुंबकीय जैसे लोहा, निकिल, तांबा, सीसा, ठीक है, तो जो विभिन्न प्रकार के जो बहुमूल्य खनिज हैं ये क्या होते हैं, पाए जाते हैं, ये खनिज इनमें पाए जाते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, आग्नेय चट्टानों के विभिन्न प्रकारों की बात करें तो आग्नेय चट्टान जो हम, जिस प्रोसेस से लावा ऊपर से बाहर की ओर निकलता है, तो इस प्रक्रिया के आधार पर आग्नेय चट्टान दो प्रकार की होती हैं। एक तो आंतरिक आग्नेय चट्टानें और बाह्य आग्नेय चट्टानें। ठीक है, तो जो आंतरिक आग्नेय चट्टानें हैं वे दो प्रकार की होती हैं, जबकि जो बाह्य आग्नेय चट्टानें हैं वे बाह्य आग्नेय चट्टानों के नाम से ही जानी जाती हैं। जब हम बात करेंगे आंतरिक या जो वे वे चट्टानें जो आंतर अंदर पृथ्वी के अंदर की जो परतें हैं उनमें जो लावा घुस जाता है या उनमें जो लावा प्रवेश करता है, उनके माध्यम से जिन चट्टानों का निर्माण होता है उन्हें हम क्या कहते हैं, आंतरिक आग्नेय चट्टानें। तो आंतरिक आग्नेय चट्टानें कितने प्रकार की होती हैं, दो प्रकार की होती हैं। एक तो पातालवर्ती या पातालीय कह सकते हैं और दूसरा मध्यवर्ती, मध्यवर्ती आग्नेय चट्टानें। तो अब पातालीय आग्नेय चट्टानें कौन सी चट्टानें होती हैं, तो ध्यान रखें पातालीय आग्नेय चट्टानें वे चट्टानें होती हैं जो पृथ्वी के अंदर बहुत गहराई में जाकर जब लावा ठंडा होता है या जब लावा बहुत गहराई में चला जाता है तो उसके बाद जिस, जिस प्रकार की चट्टानों का निर्माण होता है उन्हें पातालीय आंतरिक या पातालीय आग्नेय चट्टान कहा जाता है। जबकि यदि हम बात करें मध्यवर्ती आग्नेय चट्टानों की, तो मध्यवर्ती आग्नेय चट्टानों के बारे में ध्यान रखिएगा, जब लावा ऊपर की ओर निकलता है पृथ्वी की सतह की तरफ तो बीच में कुछ दरारें मिलती हैं या कुछ खंड मिलते हैं, तो लावा वहां पर भर जाता है और इन इन क्षेत्रों में, इन दरारों में लावा के प्रवेश के माध्यम से जिन चट्टानों का निर्माण होता है उन्हें मध्यवर्ती आग्नेय चट्टानें कहते हैं। ठीक है, रासायनिक आधार पर भी कुछ चट्टानें पाई जाती हैं। तो रासायनिक आधार पर आग्नेय चट्टानों की यदि हम बात करें, ध्यान रखिए रासायनिक आधार पर तो ये दो प्रकार की होती हैं, अम्लीय आग्नेय चट्टानें और क्षारीय आग्नेय चट्टानें। ध्यान रखिए अम्लीय आग्नेय चट्टानें और क्षारीय आग्नेय चट्टानें। और नाम से ही आपको पता होना चाहिए, अम्लीय आग्नेय चट्टानें यानी वे आग्नेय चट्टानें जिन जिनमें सिलिका की मात्रा ज्यादा होती है, यानी लगभग 60 से या पैंसठ से पचासी प्रतिशत इनमें सिलिका होता है, इस वजह से इन्हें अम्लीय आग्नेय चट्टानें कहते हैं। और क्षारीय आग्नेय चट्टानों की मतलब यानी वे आग्नेय चट्टानें जहां सिलिका का प्रतिशत कम होता है, लगभग 45 से आपको कहीं 50 या 55 प्रतिशत मिलेगा। तो जहां सिलिका की मात्रा कम होती है आग्नेय चट्टाने में, उन आग्नेय चट्टानों को क्षारीय आग्नेय चट्टानें कहते हैं, और जहां ज्यादा होती है उन्हें अम्लीय आग्नेय चट्टानें कहा जाता है। तो इस तरीके से हमने देखा आंतरिक आग्नेय चट्टानों को रासायनिक आधार पर आग्नेय चट्टानें कितने प्रकार की होती हैं उन्हें। देखिए, यदि पूछा जाए कि बाह्य आग्नेय चट्टानें क्या होती हैं, तो बाह्य आग्नेय चट्टानों के बारे में ध्यान रखिएगा कि ज्वालामुखी उद्भेदन के समय, यानी चूंकि हमने देखा ना कि इसकी क्या प्रक्रिया है, ज्वालामुखी उद्भेदन के माध्यम से ही आग्नेय चट्टानों का निर्माण होता है। तो जो मैग्मा या लावा पृथ्वी की सतह पर आ जाता है, ध्यान रखें, जो मैग्मा या लावा पृथ्वी की सतह पर आ जाता है, उसके बाद जिस प्रकार की आग्नेय चट्टानों का निर्माण होता है उन्हें बाह्य आग्नेय चट्टानों के नाम से जाना जाता है। ठीक, अब बात करें कायांतरित <clears throat> चट्टानों के बारे में, तो कायांतरित चट्टानों के बारे में ध्यान रखिएगा या Sedimentary Rocks के बारे में ध्यान रखिएगा कि जो ये बाह्य आग्नेय चट्टानें हैं, यानी वे आग्नेय चट्टानें जो पृथ्वी की सतह पर आकर लावा के ठंडे होने के बाद बनती हैं, उनके माध्यम से जो अपक्षय की प्रक्रिया होती है, जो अपरदन की प्रक्रिया होती है, तो उस अपरदन की प्रक्रिया के फलस्वरूप जो हमने यह इमेज तैयार की थी, ध्यान रखिए इसी इमेज में जब हमने बाह्य लावा को देखा कि यह बाह्य लावा विभिन्न प्रकार की अपरदन की प्रक्रिया के बाद, एक बार अपरदन की प्रक्रिया हुई तो एक लेयर बनी, ठीक है, फिर दोबारा अपरदन की प्रक्रिया होती है और जब हो गया अगले सीजन में या कुछ समय के बाद, तो इसके बाद यह दूसरी परत बन गई, ठीक, फिर अगली बार फिर अपरदन की प्रक्रिया हुई और अपरदन की प्रक्रिया के माध्यम से एक और परत बन गई। तो ये जो परतदार और फिर लंबे समय के बाद यह पूरी एक चट्टान बन गई। तो यह पूरी चट्टान जो विभिन्न प्रकार के अपरदन के बाद बनी है, इसे ही अवसादी चट्टान कहा जाता है। यानी इसी तरह से अवसादी चट्टानों का फॉर्मेशन होता है, ध्यान रखिएगा। यानी आग्नेय चट्टान के अपरदन के फलस्वरूप किसका निर्माण होता है? अवसादी चट्टानों का निर्माण होता है, यानी Sedimentary Rocks का निर्माण होता है।
अब अवसादी चट्टानों की भी कुछ खास विशेषताएं हैं। क्या है? जैसे ये चट्टानें परतदार रूप में या विभिन्न परतों वाली होती हैं, तो इनमें विभिन्न परतें होती हैं या परतदार रूप में ये चट्टानें पाई जाती हैं। ठीक, अब इसकी खास बात क्या है कि चूंकि कई समय के बाद या बार-बार अलग-अलग समय में इनकी लेयर्स का फॉर्मेशन होता है, तो बीच में यहाँ क्या होता है, बीच में जीवाश्म दब जाते हैं। जीव जंतु, पेड़ पौधे, ये क्या होते हैं, बीच बीच में दब जाते हैं और इनके दबने की वजह से क्या होता है, जीवाश्म इनके बीच पाए जाते हैं। तो ध्यान रखिएगा कि अवसादी चट्टानों की एक खास विशेषता क्या है कि इनमें जीवाश्म पाए जाते हैं। ठीक है, ध्यान रखें, इनमें जीवाश्म पाए जाते हैं, जीवाश्म उपस्थित। खास बात और ध्यान रखें इसी के अंतर्गत जीवाश्म उपस्थित के साथ साथ खास बात यह है कि चूंकि यहाँ पर जीवाश्म आपने देखा पाए जाते हैं और जो अवसादी चट्टानें हैं इनका निर्माण दो तीन प्रकार से हो सकता है। कैसे दो तीन प्रकार से हो सकता है, आइए देखते हैं इसी डायग्राम के हिसाब से। यदि ये चट्टानें स्थल में हैं तो हमें हमने क्या कहा कि इन्हें इनमें विभिन्न प्रकार के Rocks मिल जाएंगे। ये जल के अंदर यदि अवसादी चट्टानों का निर्माण हुआ है तो ध्यान रखिए जल के अंदर यदि हम बात कर रहे हैं तो वहां पर हमें क्या मिल सकता है, कोयला मिल सकता है। तो हमें अवसादी चट्टानों के माध्यम से कोयला प्लस पेट्रोलियम पदार्थ भी मिल जाएगा। तो इनमें कोयला प्लस पेट्रोलियम पदार्थ भी उपस्थित होते हैं। ये हमने क्या देखा, अवसादी चट्टानों की खास विशेषताओं के अंतर्गत हमने इनके बारे में पढ़ा। अवसादी चट्टानों के बारे में ध्यान रखिएगा कि ये एक प्रकार की क्या होती हैं, संगठित चट्टानें होती हैं। क्या होती हैं, संगठित चट्टानें होती हैं। तो हमने कुछ खास विशेषताओं के बारे में जाना किसकी, अवसादी चट्टानों की, जिन्हें हम कहते हैं Sedimentary Rocks. ठीक है, ध्यान रखिएगा हमने क्या पढ़ा इनके बारे में कि अधिकांश जो अवसादी चट्टानें हैं वे परतदार रूप में पाई जाती हैं। इसके अलावा हमने पढ़ा कि इनमें जीवाश्म उपस्थित होते हैं क्योंकि वनस्पतियों और जीव जंतुओं की इन परतों के बीच में दबने की वजह से जीवाश्म का निर्माण होता है, इसलिए इसमें जीवाश्म उपस्थित होते हैं। इसके अलावा हमने यह भी देखा कि इनमें कोयला, पेट्रोलियम जैसे जो खनिज पदार्थ हैं, ठीक है, उनकी भी उपस्थिति देखने को मिलती है। ठीक है, खास बात यह भी ध्यान रखिएगा कि इन, इन जो इन चट्टानों की जब हम बात करते हैं तो ये चट्टानें कौन कौन से हैं, जैसे फास्फेट, इन चट्टानों से हमें क्या क्या मिलता है, जैसे फास्फेट, ठीक है, कोयला हमने लिख ही लिया है, तो फास्फेट, कोयला, इन सभी जो खनिज पदार्थ हैं इनसे हमें इनकी प्राप्ति होती है। और यदि हम भारत में की बात करें कि भारत में कौन सी अवसादी चट्टानों पर या कहाँ की अवसादी चट्टानों से हमें कोयला मिलता है, तो ध्यान रखिएगा जो गोदावरी नदी बेसिन है, या गोदावरी नदी की जब हम बात करते हैं तो गोदावरी नदी की अवसादी चट्टानों के माध्यम से भारत में कोयले का फॉर्मेशन होता है। ठीक है, यदि आपको गोदावरी के अलावा भी कोई नदी के बारे में जानना हो या पता करना हो तो ध्यान रखिएगा महानदी और दामोदर नदी। तो दामोदर नदी, महानदी, इनकी अवसादी चट्टानों में कोयला हमें प्राप्त होता है। तो ये तो हमने जाना किनके बारे में, अवसादी चट्टानों के बारे में। ठीक है, अब आइए जानते हैं किसके बारे में, रूपांतरित चट्टान के बारे में। रूपांतरित चट्टान के बारे में भी जानना जरूरी है क्यों, क्योंकि यह भी एक महत्वपूर्ण क्या है, चट्टान है। तो जब हम बात करते हैं रूपांतरित या कायांतरित चट्टान के बारे में, तो रूपांतरित चट्टान क्या है, Metamorphic Rocks क्या होते हैं? तो जो आग्नेय चट्टान थे और अवसादी चट्टान थी, इन दोनों चट्टानों में जब ताप अधिक दिया जाए या दाब अधिक दिया जाए, इनके आयतन में परिवर्तन कर दिया जाए तो रूपांतरित चट्टानों का निर्माण होता है। यानी आग्नेय और अवसादी चट्टानों के रूप में परिवर्तन के बाद कैसे, किस वजह से, किसके कारण, ताप और दाब, ताप और दाब के कारण जब इनके आयतन में परिवर्तन होता है, इनके रूप में परिवर्तन होता है, तो इस प्रकार की चट्टानों को रूपांतरित चट्टान कहा जाता है। ध्यान रखिएगा इसमें क्या जरूरी है, अत्यधिक ताप और अत्यधिक दाब जरूरी है। अत्यधिक ताप और अत्यधिक दाब के माध्यम से जब आयतन में परिवर्तन किया जाता है तो उसके बाद ध्यान रखिए किसकी, आग्नेय और कायांतरित चट्टानों की, तो उसके बाद हमें जो प्राप्त होता है वही रूपांतरित चट्टानें कहलाती हैं। देखिए कुछ एग्जाम्पल ध्यान रखिएगा। जब हम बात करते हैं किसके बारे में, आग्नेय चट्टान के बारे में, तो आग्नेय चट्टान की वह परत, लावा की वह परत जो बाहर आ जाती है, इसमें जिन प्रकार की चट्टानों का निर्माण होता है उन्हें बेसाल्ट चट्टान कहते हैं, और जो अंदर की ओर जो आंतरिक परतों में भरा है उससे ग्रेनाइट बनता है। ठीक, तो ध्यान रखिए बेसाल्ट का परिवर्तन होगा, ग्रेनाइट का परिवर्तन होगा। जब हम बात करते हैं अवसादी चट्टानों के बारे में, है ना, तो अवसादी चट्टानों में आपको जब हम जल के आसपास की बात करें तो हमें मिलेगा क्या, चूना पत्थर। ठीक, इसके अलावा हमें क्या मिलेगा, ग्रेफाइट।
ग्रेफाइट। तो इनके जब रूप में परिवर्तन हो, चूना पत्थर से संगमरमर संगमरमर बने या बेसाल्ट में जब परिवर्तन होगा, ग्रेनाइट में जब परिवर्तन होगा, तो इनका जब बहुत अधिक ताप और दाब इनमें बढ़ा दिया जाएगा तो जिस प्रकार की Rocks का निर्माण होगा उन्हें ही कहा जाता है क्या, रूपांतरित Rocks. ठीक है, यानी उसके रूप में क्या कर दिया गया, परिवर्तन कर दिया गया। अब बात करते हैं चूंकि हम किससे परिवर्तित कर रहे हैं, ग्रेनाइट से बेसाल्ट में परिवर्तित कर रहे हैं। ठीक है, तो यदि हम ग्रेनाइट से बदलते हैं, ग्रेनाइट, तो ग्रेनाइट से यदि हम रूपांतरित चट्टान में परिवर्तन कर रहे हैं तो मिलेगा हमें नीस। ठीक है, ध्यान रखिए। और नीस क्या है, यह है मेटामॉर्फिक रॉक। ठीक है, जबकि ग्रेनाइट क्या है, ये थी Igneous रॉक। तो हमने इसके रूप में इसमें ताप और दाब बढ़ाकर नीस में परिवर्तन कर दिया। अब यदि हम अवसादी चट्टान के रूप में परिवर्तन की बात करें तो चूना पत्थर, चूना पत्थर को यदि बहुत अधिक ताप और दाब देकर आप इसके रूप में परिवर्तन करते हैं तो हमें क्या मिल जाएगा, संगमरमर। ठीक है, संगमरमर। इससे हमें क्या प्राप्ति होगी, संगमरमर की प्राप्ति होगी। इसके अलावा मान लीजिए कि आपने बालू का पत्थर में परिवर्तन कर दिया। अब बालू का पत्थर क्या है, ये एक प्रकार की अवसादी चट्टान है। क्यों? क्योंकि यह परतदार है। बालू का पत्थर अवसादी चट्टान है, परतदार चट्टान है। ठीक है, बीच बीच में अवसाद आपको मिल जाएंगे। तो जो बालू का पत्थर है यदि उसमें चेंज करना हो तो बालू का पत्थर में चेंज करने से हमें क्या मिलता है, क्वार्ट्जाइट। ठीक है, तो इस तरीके से जो हमें क्वार्ट्जाइट मिला वह क्या है, रूपांतरित चट्टान है, जबकि बालू का पत्थर क्या है, अवसादी चट्टान है। तो ध्यान रखिए, आग्नेय और अवसादी चट्टानों में अत्यधिक ताप और दाब के कारण जो परिवर्तन होता है वही रूपांतरित चट्टानें कहलाती हैं। और इस तरीके से हमने आग्नेय चट्टानें, अवसादी चट्टानें और प्रमुख रूप से रूपांतरित चट्टानों के बारे में चर्चा कर ली है। तो आप आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा कि Rocks क्या होते हैं, Rocks का फॉर्मेशन कैसे होता है और विभिन्न प्रकार की Rocks हमें कैसे देखने को मिलती हैं। एक और खास बात, जब आप रॉक के फॉर्मेशन के बारे में पढ़ेंगे तो आपको इनकी जो इमेजेस हैं वह भी पता होना चाहिए। देखिए, जो लावा है वह ठंडा हो गया है, लावा के ठंडे होने की वजह से इग्नियस रॉक का फॉर्मेशन इस तरीके से होता है। जब हम बात करेंगे Sedimentary Rocks के बारे में तो देखिए परत आपको स्पष्ट रूप से दिख रही होगी। तो जो परतदार चट्टानें हैं इनमें बीच में अवसाद भी पाए जाते हैं, जीवाश्म भी पाए जाते हैं। तो ये क्या होते हैं, Sedimentary Rocks होते हैं। और इन दोनों के रूप परिवर्तन के बाद जो हमें यहाँ पर चट्टानें मिली हैं, ताप और दाब ताप और दाब की वजह से, तो यहाँ पर Metamorphic Rocks निर्माण का निर्माण होता है। तो आपने इन तीनों की क्या देख ली, इमेज भी देख ली, अब आपको पता चल गया होगा कि ये क्या होते हैं और इनसे जुड़े हुए जो प्रमुख तथ्य हैं तथ्य हैं जिन्हें आपको पता होना चाहिए, वो हमने इसके बारे में चर्चा कर ली। ठीक है, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। इसके इसके पहले आपके लिए एक महत्वपूर्ण सूचना है यह, यदि आप ये वीडियोस इंग्लिश में भी देखना चाहते हैं तो आप हमारे जो Drishti Teaching Exams या यूट्यूब चैनल है, आप उसी में इंग्लिश के वीडियो भी देख सकते हैं। यानी इसका एक ही चैनल है जिसमें इंग्लिश और हिंदी दोनों की वीडियोस अवेलेबल हैं। ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक पढ़ते रहिए, तैयारी करते रहिए। शुक्रिया।